हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे चैनल Vaishali campus में। दोस्तों, रेलवे एएलपी परीक्षा सीबीटी टू का रिजल्ट कुछ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार कब आने की संभावना ये बताया जा रहा है और साइको में कितना दिन दिया जाएगा, इस वीडियो में हम आपको यही क्लियर करेंगे। और रिजल्ट आने की बहुत जल्दी संभावना है, क्योंकि आप देख सकते हैं रेलवे सीबी मतलब ग्रुप डी का भी रिजल्ट आ चुका है, उसका पीटी का भी डेट दे दिया है, तो अब सीबीटी टू का ही आने की संभावना है। तो चलिए कुछ मीडिया रिपोर्ट से हम आपको बताते हैं कि कब तक आने की संभावना है। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चेक कर ले, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम आपको उस रिपोर्ट देखते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए आपका। दोस्तों देख सकते हैं कि ये कोई ऑफिशियल जवाब तो नहीं है, लेकिन मीडिया भी कुछ लिंक के द्वारा आपको बताया जा रहा है कि कब तक आने की संभावना है और साइको कब तक होगा। तो देखिए इसमें आपको दिया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं R R B group C technician result requirement process of the both C E and D जो है ग्रुप सी एंड डी जो expected complete of the end of September, मतलब इसको बताया जा रहा है कि ग्रुप सी, मतलब मैं शॉर्ट में आपको बता दूं, सी और डी है जो सितंबर के एंड तक जो भी प्रोसेस है, साइको है या ग्रुप डी का पीटी है या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, ये आप सबको सब कुछ कंप्लीट करा दिया जाएगा, ऑफिशियल सेट इनको बताया जा रहा है। तो ग्रुप सी का एक्सपेक्टेड एंड ऑफ मार्च, मतलब कि आपको एंड ऑफ मार्च में डेट बताया जा रहा है सीबीटी टू का रिजल्ट आने की संभावना। तो देखिए आज का ही न्यूज है, आज ही आज का ही न्यूज अपडेट है। तो चलिए और भी देखते हैं इसमें क्या अपडेट बताया जा रहा है। तो देखिए यहाँ मैं इसको आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। Group C examination end of March आपको बताया जा रहा है और उसके बाद आपको बोल रहा है technician C B T two the soon of the cyclo test of the third या लास्ट वीक ऑफ मार्च, मतलब आपको थर्ड या लास्ट ऑफ वीक, मुश्किल से आप जान जाइए, आपको बीस से पच्चीस दिन की टाइम आपको दिया जा रहा है साइको के, आपको साइको के लिए बुलाया जाएगा। तो एंड ऑफ मार्च या last week of March, third last week of March मतलब साइको के लिए बताया जा रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं September of of March official matter, मतलब end of April C requirement process likely declare the second of April में आपका दे दिया जाएगा। तो इस वीडियो में यही है, कोई अपडेट इसमें नया नहीं है। नीचे आपको यही बताया जा रहा है आंसर की फरवरी ये जो भी एग्ज़ाम डेट हुआ था कब से कब, यही सब है। तो जैसे ही आपको होप आपको क्लियर हो गया होगा। कोई भी डाउट है तो कमेंट में डाउट को को क्लियर कर सकते हैं। तो हम आपसे नेक्स्ट अपडेट में फिर से मिलते हैं। तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much. Next update में आपसे फिर मिलते हैं।